Hello everyone, welcome to my YouTube channel Rohit trader engineer. आज की वीडियो आप सभी लोगों ने टाइटल तो देख ही लिया होगा, Bollinger band part 2। Part 1 मैं बना चुका हूं, जिसमें मैंने डेप्थ में बताया था what is Bollinger band, किस तरीके से ओवरसोल्ड ओवरबॉट कंडीशन हमें पता लगती है, कैसे मार्केट का ट्रेंड पता लगता है कि साइडवेज मार्केट होगा या कंसोलिडेट मार्केट होगा। सब चीज मैं समझा चुका हूं उस वीडियो के अंदर, डेप्थ में मैंने एक्सप्लेन करी है। तो पहले जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी, पहले वो वीडियो देख कर आए फुल, उसी के बाद इस वीडियो पर आए, क्योंकि ये वीडियो उसी का एक्सटेंशन है। वही सारे कीवर्ड्स और वही सारी चीजें मैं यूज करने वाला हूँ। डेप्थ में समझा रखा है उस वीडियो में, उसी का एक्सटेंशन है, तभी समझ आएगी जब आपने पिछली वीडियो देख रखी होगी। तो जल्दी से समझते हैं आज मैं आपको क्या बताने वाला हूँ Bollinger बैंड के बारे में। तो पार्ट 1 में ये था कि रिवर्सल के बारे में पढ़ रहे थे। Bollinger बैंड था, जब ऊपर ट्रेड टच कर रही थी हम नीचे की तरफ ले रहे थे, और जब नीचे की तरफ मार्केट आ रहा था तब हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले रहे थे, मतलब रिवर्सल के लिए हम ट्रेड ले रहे थे। आज हम पढ़ेंगे ब्रेकआउट पर ट्रेड कैसे करते हैं Bollinger बैंड के साथ। जैसे कि आप सभी लोगों को स्क्रीन पे दिख तो रहा होगा कि मैंने एक पुट के लिए ट्रेड लगाई हुई है। सभी लोग जो भी बाइनरी ट्रेडिंग करते हैं, बहुत सारे लोग यही सोचते हैं कि सिर्फ 1 मिनट की ही ट्रेड ली जाती है बाइनरी ट्रेडिंग में या बाइनरी ऑप्शंस ट्रेडिंग में, लेकिन ऐसा नहीं है। लॉन्ग ट्रेड लिया करो, लॉन्ग ट्रेड बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहती है, आपका बहुत ज्यादा प्रॉफिट होगा। मार्केट अगर खराब है तो लॉन्ग ट्रेड में आपको फायदा होगा। लॉन्ग ट्रेड काफी अच्छे से वर्क करती है। यही चीज सिखाने वाला हूं कि लॉन्ग ट्रेड कैसे लेते हैं। आप सभी लोग देख सकते हो ये ट्रेड मैंने लगा रखी थी, 10 मिनट की ट्रेड है ये, और ये देख लो, रीजन समझना ये ट्रेड मैंने क्यों ली है। फिर मैं लर्निंग स्क्रीन पे लेके जाऊंगा, वहां पर आपको बताऊंगा कि क्या रीजन है, क्या एक्सटेंशन है पिछली वीडियो से इस वीडियो में, जिसकी वजह से मैंने ये ट्रेड डाउन के लिए ली है और लॉन्ग ट्रेड ली है। बिल्कुल सबसे पहले चीज ट्रेंड देख लो, एकदम बेयरिश ट्रेंड है, मार्केट गिरे जा रहा है, गिरे जा रहा है, गिरे जा रहा है। ठीक है, सबसे पहली चीज कंफर्म हो गई कि हमें मार्केट गिर रहा है। दूसरी चीज, जब भी ये जो Bollinger बैंड की डिफॉल्ट सेटिंग्स है आपको दिखा देता हूं, 20 पीरियड 2 डेविएशन है, पिछली वीडियो में बता चुका हूं, इस वीडियो में भी बता रहा हूं, सेट कर लेना। उसके बाद जब भी मार्केट देखो, जब भी इस बैंड को, एक मार्केट जब ट्रेंड में चल रहा है ना, और इस बैंड को ब्रेक करने लगी, जैसे कि इस कैंडल ने ब्रेक कर था, इस कैंडल ने ब्रेक करा था, इस कैंडल ने ब्रेक करा था, इस कैंडल ने ब्रेक करा था, इसका मतलब होता है कि लॉन्ग टर्म में मार्केट कंटिन्यू करने वाला है। 1 या 2 मिनट में नहीं, 4 या 5 मिनट में नहीं, कम से कम 10-15 मिनट की ट्रेड लेना, उसमें मार्केट कंटिन्यू करेगा, बहुत ज्यादा चांस रहता है।
तो इस वजह से ट्रेंड के साथ, जैसे कि ट्रेंड अभी डाउन ट्रेंड है, मैंने यहाँ पर ये ब्रेक करने लगा था और बार बार इस लाइन को रिजेक्शन लेके नीचे आ रहा था। ट्रेड उठा ली, पुट के लिए ट्रेड उठा ली और देख लो कितनी डीप आईटीएम हो रही है। लॉन्ग ट्रेड का ना अपना ही एक अलग स्वाद है, अलग मजा है, मतलब मजा आता है। एक मिनट की ट्रेड में तो क्या होता है यार, चलो विन होगी लूज होगी, लेकिन जब आप लॉन्ग ट्रेड लेते हो ना तो आप उसमें प्योर टेक्निकल एनालिसिस लगाते हो, अपना हर एक चीज लगाते हो, और फिर जब आपकी एकदम डीप विन होती है ना, डीप विन, तो मजा आ जाता है अंदर से कि लगता है कि हाँ मैंने कुछ सीखा है और ये ट्रेड विन हो रही है। इस वजह से मतलब आपको बहुत खुशी होती है। तो मैं बता रहा हूँ लॉन्ग ट्रेड लेना शुरू कर दो बाइनरी ऑप्शन ट्रेडिंग में, जो लोग अवॉइड करते हैं। और इसी के साथ हमारी ट्रेड आईटीएम हो चुकी है, आप सभी लोग देख सकते हो। जल्दी से चलते हैं अपनी रिकॉर्डिंग स्क्रीन पर।
तो आ चुके हैं हम अपनी लर्निंग स्क्रीन पर, जहां पर मैं आपको समझाने वाला हूं यही कॉन्सेप्ट कि ब्रेकआउट पर ट्रेड कैसे ली जाती है Bollinger बैंड के साथ। तो जल्दी से समझते हैं, पिछली वीडियो का रिकैप देख लो जल्दी से फटाफट, जिन लोगों ने नहीं देखा था जल्दी से थोड़ा बहुत एक बता देता हूं मैं जल्दी से। What is the Bollinger band use to identify consolidating market, trendy market. दो बता दी थी कि दो तरह की मार्केट होती है, साइडवेज हो गई ठीक है हमारी, और ट्रेंडी मार्केट हो गई। दोनों को आइडेंटिफाई करने में हमारा Bollinger बैंड साथ देता है, मदद करता है। Sounds good. तो आगे चलते हैं। ये रहा हमारा ट्रेंडी मार्केट, जिसमें मैंने आपको बताया था कि मार्केट देखो ऊपर की तरफ जा रहा है। कलर अलग चूज कर लेता हूं मैं, एक मिनट। देखो पूरी वीडियो एंड तक देखना। अगर आपको पैसा कमाना है, अगर आपको लर्न करना है, ये आपके अंदर वो आग है, वो जुनून है ना, मतलब ट्रेडिंग में कुछ सीखना है, जलवा दिखाना है, कुछ करके दिखाना है, वो सीखने की चाह है, मतलब तभी आगे बढ़ सकते हो। वरना कितना भी कुछ कर लो, इधर उधर चले जाओ, लोगों की फालतू की वीडियो देख लो, टाइम पास कर लो, नेटफ्लिक्स देख लो, चिल कर लो, कुछ भी नहीं होगा। अगर आप में अंदर वो एक आग है सीखने की, तभी आप आगे बढ़ सकते हो। ज्यादा मैं बोलूंगा नहीं, जल्दी से समझती हैं चीजें। ये मैं पिछली वीडियो में समझा चुका हूं ये सारी चीज, जो भी टॉपिक चल रहा था कि बैंड्स, यहां पर देखो बड़े बड़े बैंड्स हैं अभी यहां पर आपको दिख रहे हैं। We can use Bollinger band to identify overbought and oversold condition. इसके बारे में बताऊंगा मैं अभी, पिछली वीडियो में ये सब चीजें मैं कवर कर चुका हूं। जल्दी से आज पढ़ते हैं। To improve trades quality, choose sideways market, draw SNR also to support Bollinger. इस पर हम ट्रेड ले रहे थे, लेकिन देखो हम ट्रेड किस पे ले रहे थे मैं समझाता हूं। अभी तक जो ट्रेड ले रहे थे हम, ये एक Bollinger बैंड है मान लो, ये नीचे से है। अब देखो जब भी मार्केट यहां पर आ रहा था ना और रिजेक्शन लेके नीचे क्लोज हो रही थी कैंडल्स, हम ट्रेड ले रहे थे पुट के लिए, रिवर्सल, बिल्कुल सही। अब जैसे ही मतलब मार्केट नीचे आ रहा था, यहां से रिजेक्शन लेके कैंडल ऊपर की तरफ क्लोज हो रही थी, तो हम कॉल के लिए ट्रेड ले रहे थे। हम ले रहे थे Bollinger बैंड का सहारा।
प्लस मैंने आपको बता दिया था आपको SNR draw करनी है, लोनली कैंडल का लेवल आपको चेक करना है, ठीक है। ये सब चीज़ें, लोनली जो कैंडल हो गई हमारी वो चेक करनी है आपको, और आपको मल्टीपल रिजेक्शंस देखने हैं, मल्टीपल रिजेक्शंस देखने हैं, प्लस ट्रेंड भी आप देख लो, मतलब बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो। और मैंने ये भी बताया था कैंडल्स का बिहेवियर भी आपको देखना है, कैंडल्स बिहेवियर। देखो ये सब चीज़ें जब तक आप देखोगे नहीं आप ट्रेडिंग में लूज करते रहोगे। यही रीज़न है, सिर्फ ट्रेड आग बंद करके इंडिकेटर पे नहीं ली जाती, लेकिन इंडिकेटर का सहारा लेके with price action, with money management और with discipline you can make profit. पिछली वीडियो का मैंने आपको बता दिया रिकैप यही था कि Bollinger बैंड के जब मार्केट इधर आ रहा था, ठीक है, ऊपर की तरफ टच कर रहा था तो हम रिवर्सल के लिए ट्रेड ले रहे थे। जब मार्केट नीचे की तरफ टच कर रहा था बैंड के, तब हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले रहे थे। यही हम काम कर रहे थे। आज हम ब्रेकआउट की बात करते हैं। जब Bollinger बैंड ऐसे ट्रेंडी मार्केट में चलता है ना, पहले मैं एक चीज सबको क्लियर कर देता हूं कि मार्केट में क्या होता है, एक लो वॉलेटिलिटी पीरियड होता है, ठीक है। तो क्या होता है, जैसे ही मार्केट में मतलब हाई वॉलेटिलिटी होती है ना जब भी, उसके बाद लो जरूर आएगी और लो के बाद हाई आती है। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मान लो पहले हाई थी, हाई फ्लक्चुएशंस थी मार्केट में, हाई वॉलेटिलिटी थी, मार्केट ऐसे ऐसे ट्रेंड में चल रहा था, चढ़ रहा था। उसके बाद ना मार्केट क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे बैंड, मतलब बैंड कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, यहां पर बैंड सिकुड़ जाएंगे। मार्केट में बैंड बोलिंजर के ऐसे बड़े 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 थे, उसके बाद ऐसे सिकुड़ जाएंगे, और जैसे बैंड सिकुड़ने लगता है, जैसे जैसे बैंड सिकुड़ने लगता है, हाँ यहां पर मार्केट कंसोलिडेट हो जाता है, साइडवेज हो जाता है। इसका मतलब है यहां पर क्या हो जाती है, लो फ्लक्चुएशन, लो वॉलेटिलिटी हो जाती है। इसके बाद मार्केट या तो ऊपर की तरफ हटेगा या कंटिन्यूशन होगा या ब्रेकआउट हो जाएगा, ठीक है। ब्रेकआउट ऊपर की तरफ होगा या नीचे की तरफ होगा मैं बता दूंगा। कंटिन्यूशन में क्या होता है कि मार्केट Bollinger बैंड के जो बैंड्स होते हैं उनको ब्रेक कर रही होती है कैंडल्स। लाइक यहां पर मान लो Bollinger बैंड है, यहां पर मतलब मार्केट चल रहा है ऐसे, बिल्कुल ध्यान से समझो। यहां पर अगर बैंड ऐसे ब्रेक कर दे कैंडल और बार बार नीचे आए नीचे आए फिर ब्रेक कर दे, इसका मतलब है लॉन्ग ट्रेड जो होगी ना आपकी, लॉन्ग ट्रेड वो ट्रेंड के साथ ले लो, go with the trend, continuation में ले लो। समझते हैं बिल्कुल। यहां पर देखो समझो, बिल्कुल ध्यान से, मार्केट नीचे जा रहा था। अब मैंने आपको क्या बताया था, बिल्कुल ध्यान से समझो। मार्केट यहां पर क्या था, एक्सपांड हो रहा था, बैंड बड़े बड़े थे। जब मार्केट नीचे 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 जा रहा था ना ट्रेंड के साथ, तो बैंड बड़े बड़े थे, बैंड एक्सपैंड हो रहे थे, बैंड एक्सपैंड हो रहे थे। उसके बाद यहां पर देखो मार्केट साइडवेज हो गया, कॉन्सोलिडेट हो गया। इस रीजन में आपको दिख रहा होगा, अच्छे से समझाते हैं बिल्कुल। इस रीजन में मार्केट कॉन्सोलिडेट हो गया, कॉन्सोलिडेट हो गया है इस रीजन में। जब भी ऐसा रीजन जहां पर बैंड नैरो हो जाते हैं और एकदम छोटे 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 होने लगते हैं, उसके बाद मार्केट फटता है ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ। यहां पर इस कैंडल ने ब्रेकआउट दे दिया इस जोन का, ये वाली कैंडल ने। अब क्या हुआ देखो, मार्केट रिट्रेस करने के लिए आया ऑब्वियसली, फिर इसी लेवल से अब एज अ सपोर्ट की तरह ये एक्ट करने लग गया, ये वाला लेवल ऊपर चला गया। तो जैसे ही रिट्रेसमेंट के बाद ऊपर गया ना, यहीं से आपको 10 मिनट की कॉल उठा लेनी है, 10 मिनट की। बाई देख लो रॉकेट बन चुका है मार्केट, रॉकेट बन चुका है मार्केट। लाइव quotex पे लेके चलूंगा, समझाऊंगा, रॉकेट बन चुका है मार्केट। इस तरीके से ही ट्रेड ली जाती है। कॉन्सेप्ट लोग समझाते नहीं है, लोग देखो फालतू बकवास करेंगे, चीजें समझाएंगे नहीं। बिल्कुल प्राइस एक्शन, बिल्कुल कैंडलस्टिक समझा रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से देखो। बैंड बड़े बड़े थे पहले, फिर ये जो रीजन है इसमें बैंड क्या हो गए, एकदम छोटे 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 होने लग गए। साइज हो गया बैंड का वो छोटा होने लग गया, देख लो। अब क्या है, यहां पर मार्केट साइडवेज हो गया है। साइडवेज होने के बाद देखो ब्रेकआउट हुआ इस कैंडल ने, फिर रिट्रेसमेंट दिया इस कैंडल ने, फिर यही लेवल अब एक सपोर्ट की तरह एक्ट करने लग गया। जैसे ही ये वाली कैंडल बनी ना, रिवर्सल की ये कैंडल बनी, मान लो ये रिट्रेसमेंट करने के लिए नीचे आई मार्केट, उसके बाद फिर एक और मान लो ग्रीन कैंडल बन गई ऊपर, तो अब पता चल चुका है ये है प्रॉपर ब्रेकआउट, प्रॉपर ब्रेकआउट है। प्लस Bollinger ने हमें क्या करा है, इंडिकेशन दे दी है, हमारे प्राइस एक्शन को सपोर्ट कर दिया है कि अब हम बिना डरे ब्रेकआउट पे कंटिन्यूएशन के लिए आपके लिए ट्रेड ले लो। यहां से भाई उठाओ कॉल। देखो जिस तरीके से मैं समझा रहा हूं ना, कोई नहीं समझाएगा, एकदम खतरनाक तरीके से मजा आ रहा होगा। I hope सब लोग एंजॉय कर रहे होंगे। अगर एंजॉय कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ताकि ऐसे ही कमाल वीडियोस और ज्यादा नॉलेज वाली वीडियोस आप सभी लोगों के लिए मैं लाता रहूं। Wait for candles to break the bands. अभी देखो हमें ट्रेड नहीं लेनी, ट्रेड हमें तब लेनी है जब क्या कैंडल्स क्या है, जब Bollinger के जो बैंड्स है उसको ब्रेक करने लगे। मान लो Bollinger का ये ऊपर वाला बैंड है, ये नीचे वाला बैंड है। जब कैंडल इसको ब्रेक करने लगे ना, ये जो बैंड है बैंड मतलब ये वाला बैंड, ये बैंड है बोलिंजर के, ये नीचे वाली लाइन ग्रीन लाइन और ये रेड लाइन, ये दोनों बैंड हैं ये, ठीक है। जब मार्केट जो कैंडल्स है ना इसको ब्रेक करने लगे, देखो इस तरीके से, इस तरीके से, मैं बिल्कुल समझाता हूँ, इसमें आ जाओ। देखो जब मार्केट में क्या हो, देखो इसमें भी वही देख लो, मतलब जब मार्केट में लो फ्लक्चुएशन होगी ना, मैं आपको सिंपल बेसिक बताता हूँ रूल, ये है ही सिंपल फैक्ट है। कभी भी क्या है मार्केट साइडवेज रह ही नहीं सकता, ये तो सबको ही पता है। ट्रेंड आएगा फिर साइडवेज होगा, फिर ट्रेंड आएगा फिर साइडवेज होगा, ये तो मार्केट में चलता रहता है। लो फ्लक्चुएशन होते हैं ना जब मार्केट में, उसके बाद हाई फ्लक्चुएशन जरूर आते हैं मार्केट में, ये ऐसा देखा गया है मार्केट में, ये मतलब साइंटिफिक चीज है। आप पिछला चार्ट जाके देख लो, मतलब जितने भी मतलब ये जो भी चीज होती है ना चार्ट हमारे एल्गोरिदम वगैरह पे वर्क करते हैं, आप पीछे जाके देखो चार्ट को एक डीपली एनालाइज करो, मतलब ये सारी चीजें एक एल्गोरिदम पे वर्क कर रही है। और इस तरीके से देखो Bollinger बैंड भी हमें इस तरीके से बताता है कि मतलब जब लो फ्लक्चुएशन होती है ना मार्केट में, उसके बाद हाई फ्लक्चुएशन जरूर आएंगी। मतलब मान लो ऑब्वियसली ये तो आप फैक्ट ही है, मतलब ये तो सच्चाई है, सबको ही पता है। सिंपल बात है, मार्केट कभी ट्रेंडी रह ही नहीं सकता और मार्केट कभी साइडवेज रह ही नहीं सकता। तो जब भी साइडवेज होगा उसके बाद ट्रेंड जरूर आएगा, ये हमें पता है, ब्रेकआउट जरूर होगा। तो ये सिंपल स्ट्रेटजी है और इतनी बवाल स्ट्रेटजी है, आपको मजा आ जाएगा भाई, बिल्कुल ध्यान से समझो। इस चार्ट में समझो, ये जो चार्ट हमें दे रखा है, देखो बैंड कितने छोटे हुए, देखो बैंड कितने बड़े थे, बिल्कुल मैं ना बिल्कुल ध्यान से समझाता हूँ। देखो बैंड कितने बड़े थे, ये चीज देख लो, बड़े बड़े बैंड थे ना, बिग बैंड, बिग बैंड, बड़े बड़े बैंड थे। अब ये जो बैंड है स्मॉल बैंड, स्मॉल बैंड है। अब देखो ध्यान से, यहां पर देख लो, ये कैंडल ने इसका हल्का सा ब्रेकआउट दिया, फिर ये बैंड के बाद ये वाली जो कैंडल ना, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं ताकि लोगों को समझ आने लगे। ये वाली कैंडल ने बैंड को ब्रेक करा, फिर ये वाली कैंडल ने रिजेक्शन दिया, उसके बाद ये बैंड के बिलो क्लोज हो गई ये वाली कैंडल, उसके बाद मार्केट नीचे चला गया। हमें तो यहाँ पे मतलब ब्रेकआउट की कोई कंफर्मेशन मिली नहीं, तो हम ट्रेड लेंगे ही नहीं। I hope ये चीज़ क्लियर हो रही होगी आप सभी लोगों को। हमें कंफर्मेशन मिली नहीं तो हम ट्रेड लेंगे नहीं इसकी।
अब देखो यहाँ पे मार्केट गया नीचे बिल्कुल, उसके बाद यहाँ से मार्केट जो हमारा ये स्मॉल जोन था ना, नैरो जोन, मैंने क्या बोला था, जब भी एक नैरो जोन आएगा ना, ऐसे मान लो एक ट्रेंड चल रहा था खट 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 खट, उसके बाद एक नैरो जोन आया, उसके बाद मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ जाएगा, दो चीजें होंगी। यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ आता है, Bollinger ने देखो यहाँ पर भी बताया हमें कि यहाँ पे एक रिवर्सल के लिए ट्रेड ले लो। पहले हम SNR पे ले लेते, अब हम ब्रेकआउट पे ले रहे हैं ट्रेड, तो ब्रेकआउट की बात करेंगे। उसके बाद मार्केट ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया। अब देखो इतनी बिग कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, बिल्कुल सही। क्या हम यहाँ पे ट्रेड ले लेते इस वक्त? चार्ट में एनालाइज करके बताता हूँ, क्या हम इस वक्त ट्रेड ले लेते इसके बाद कॉल के लिए? जोन ये रहा हमारा, ये जोन है, बिल्कुल नहीं लेते, हम इंतजार करते। इसके बाद बायर्स आए, फिर और बायर्स आए, फिर बायर्स आए, बायर्स आए। ये जो जोन था रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करा, यहाँ रिवर्सल कैंडल आई, फिर एक ग्रीन कैंडल बनी, फिर एक रेड कैंडल बनी, उसके बाद ये एक ग्रीन कैंडल बनी। इसके बाद हमें पता चल गया अब ये जो जोन है हमारा नैरो जोन, अब हो चुका है इसका क्लीन ब्रेकआउट, क्योंकि बायर्स आए जा रहे हैं, आए जा रहे हैं, आए जा रहे हैं। It means भाई बायर्स अभी पावर में है। जब बायर्स पावर में है और हमारा ये जो ऊपर का रेजिस्टेंस लेवल जो क्रिएट हो गया था, ये हमारा नैरो जोन था, जो ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल क्रिएट हो चुका था, फाइनली ये ब्रेकआउट हो चुका है। अब हम ले लेंगे इस कैंडल के बाद, ये जो बिग कैंडल बनी थी हमारी, ये वाली जो बिग कैंडल बनी थी हमारी, ये वाली कैंडल, इसके बाद हम लेते 10 मिनट की कॉल। सिमिलरली ब्रेकआउट में डाउन के लिए भी ऐसा ही होगा, ठीक है, और कॉल के लिए भी ऐसा ही है, मतलब दोनों साइड्स के लिए ऐसा है। कुछ इस तरीके से ट्रेड्स लेते हैं। ध्यान से समझ लो, थ्योरी थोड़ी बहुत मैंने समझा दिया, एक्सप्लेन कर दिया, वैसे इतना ही जानना आपको जरूरी था, जो था लिमिटेड मैंने आपको बता दिया है और बेस्ट बताया है, फालतू की चीजें नहीं बताई। Wait for candles to break the bands, मैंने ऑब्वियसली आपको बता दिया कि जब भी मार्केट में कैंडल्स बैंड्स ब्रेक करेंगे तभी आपको ट्रेड लेनी है। अब देखो दूसरी चीज ये कि जब नैरो जोन नहीं आएगा, मार्केट ट्रेंड में ही चल रहा है, ट्रेंड में ही चलते जा रहा है, नैरो जोन नहीं आ रहा, मतलब बैंड एक्सपेंड नहीं कर रहे, मतलब साइडवेज मार्केट नहीं आ रहा, मान लो डाउन में जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, और ऐसा नहीं बनता है, इस तरीके से मार्केट नैरो जोन नहीं क्रिएट करता, तो यानी ऊपर और नीचे ब्रेकआउट होगा। अब हमें पता कैसे चलेगा ऊपर, ऊपर का तो मैंने बता दिया किस तरीके से पता चलेगा। मार्केट यहां से मान लो रिवर्सल लेगा, इस जगह से रिवर्सल लेगा, उसके बाद रिट्रेसमेंट के लिए नीचे आ सकता है, फिर यहीं से ऊपर ही आएगा। ये लेवल का अगर ब्रेकआउट हो गया, ब्रेकआउट पहचानना मतलब एक बड़ी कैंडल बनी, उसके बाद मतलब हो सकता है रिट्रेसमेंट के लिए नीचे आए, लेकिन रिट्रेसमेंट के बाद अगर एज अ सपोर्ट ये एक्ट करता है तो 110% ब्रेकआउट के लिए बिना डरे ट्रेड लो, 100% मतलब वो हमारी विन होगी। अब देखो मार्केट मान लो ट्रेंड में चल रहा था, अब नैरो जोन क्रिएट नहीं हुआ, बैंड बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे ऐसे नीचे बढ़ते जा रहा है। अब ये देखो जब भी मतलब कैंडल्स ऐसे ब्रेक करने लगेंगी ना, इस तरीके से ब्रेक करने लगेंगी और कोई नैरो जोन क्रिएट नहीं हो रहा है, जब भी ब्रेक करने लगेंगी इसका मतलब ये है कि कॉन्टिन्यूएशन, तो लॉन्ग टर्म में मार्केट ट्रेंड फॉलो करेगा अभी। I hope you are getting my point. For trendy market bands get contracted. देखो बिल्कुल ट्रेंडी मार्केट में ट्रेड कैसे लेनी है मैं बता देता हूं। ट्रेंडी मार्केट है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, जब बैंड कॉन्ट्रैक्ट होंगे उसके बाद हमें देखना है कि बैंड ब्रेक हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। जब बैंड ब्रेक हो रहे हैं कंटिन्यूएशन के लिए ट्रेड ले लेंगे, वही मैंने समझा दिया। मान लो मार्केट ऐसे ऊपर जा रहा था, एग्जाम्पल होगा शायद से मेरे पे, मैं एक बार देख लेता हूँ। ये रहा भाई, ये रहा हमारा एग्जाम्पल, प्यारा सा एग्जाम्पल, मक्खन सा समझते हैं। ये लो, दिख गई बैंड भाई बढ़ते जा रही है, ये ट्रेंडी मार्केट है, ऊपर जा रही है, ट्रेंडी मार्केट है, ऊपर जा रही है। बैंड क्या कर रहे हैं हमारे, एक्सपेंड कर रहे हैं। अब देखो जब बैंड कॉन्ट्रैक्ट होने लगे ना, ये देखो बड़े बड़े थे, अब देखो यहाँ पर बैंड कॉन्ट्रैक्ट वाली बात थी, इसमें एक बैंड कॉन्ट्रैक्ट वाली बात थी, वो भी मैं समझाता हूँ। बैंड्स गेट कॉन्ट्रैक्टेड वो वाली बात भी समझाता हूँ। अभी वो 3 पॉइंट समझते हैं फटाफट। बैंड अभी एक्सपेंड है, ये कैंडल बाहर निकल गई, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर कैंडल बाहर निकल गई, फिर नीचे गया, फिर बाहर निकल गई। इसका मतलब देखो जब भी मार्केट में क्या होता है, हल्का सा मार्केट बैंड ऊपर जाता है, ब्रेक करता है, फिर मार्केट नीचे जाता है, फिर ऊपर जाने लगता है, फिर मतलब कैंडल ब्रेक करती है ऊपर Bollinger बैंड को, फिर मार्केट नीचे आने लगता है हल्का सा, फिर ऊपर जाने लगता है। इसका मतलब है लॉन्ग ट्रेड, लॉन्ग टर्म में, ना कि 1 मिनट में। भाई 1 मिनट में लोगे ना फिर तुम बोलोगे कि सर ने तो बताया था, मैंने 1 मिनट की ट्रेड ले ली। भाई 1 मिनट की ट्रेड है, कोई 1 मिनट की ट्रेड लेते हैं, वो सब चीज़ें मैं सिखाता हूँ, लेकिन लॉन्ग ट्रेड भी लेना सीखो ना। अब 1 मिनट में फ्लक्चुएशन इतना होता है, मान लो ऑपरेटर ऊपर नीचे कर देगा, किसका नुकसान होगा? आपका नुकसान होगा, आपका पैसा जाएगा। क्या मतलब आप आधे घंटे की ट्रेड ले रहे हो, 30 मिनट की ट्रेड ले रहे हो, क्या ऑपरेटर पूरा ट्रेंड चेंज कर देगा? बहुत ही रेयर है, मुश्किल है। ऑब्वियसली चीज़ें मतलब होती हैं फ्लक्चुएट, ये सब ऑपरेट होता है, लेकिन विद मनी मैनेजमेंट आप प्रॉफिट कर सकते हो। और आपको ना मतलब सीखना पड़ेगा, बिना सीखे तो यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। कुछ भी आपको अपने आप को जलाना होगा, सीखना होगा, एकदम पूरी मेहनत करनी होगी।
देखो जब भी मार्केट बैंड मतलब ये इस तरीके से ब्रेक करती जा रही है ना कैंडल और ऊपर जाए जा रही है जाए जा रही है, तो लॉन्ग टर्म में it means long term में चार्ट ऊपर की तरफ जाएगा। लेकिन मैं बता रहा हूं आपको मेरा फेवरेट क्या है, किस तरीके से ट्रेड लेनी है। डाउन ट्रेंड में था मार्केट, यहां पर कॉन्ट्रैक्ट होने लग गया, खट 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 खट। अब नीचे से सपोर्ट बनेगा, उसके बाद इस लेवल को ब्रेक कर देगी। यहां पर हो गया ब्रेक, जैसे ही ब्रेक हुआ रिट्रेसमेंट दिखेगा, रिट्रेसमेंट दिखेगा तो ठीक है, हो सकता है रिट्रेसमेंट दिखे, उसके बाद ये सपोर्ट की तरह एक्ट कर जाएगा। लगा दिया आंख बंद करके लिए ट्रेड कॉल की, 10 मिनट लगा दो, मिनिमम 10 मिनट की ट्रेड लगा दो। इस तरीके से होती है ट्रेडिंग। सिमिलरली नीचे डाउन के लिए भी ट्रेड ले सकते हैं इस तरीके से ही। कॉन्टिन्यूशन के लिए भी मैंने बता दिया, ट्रेंड ऐसे चल रहा है चल रहा है, ऊपर से ब्रेक करेगा तो जल्दी से। I hope मैंने ना देखो सारी चीज़ें शॉर्ट में कवर कर ली हैं, सारी चीज़ें समझा दी गई हैं कि क्या क्या चीज़ें थी इसमें, सब चीज़ कवर कर चुका हूँ। I hope आपको समझ आया होगा, मज़ा आया होगा। तो quotex पे एक या दो ट्रेड और लेकर दिखाऊंगा और चार्ट में भी दिखाऊंगा, जिससे कि आपका और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो चलते हैं हम अपनी quotex की स्क्रीन पे।
तो आ चुके हैं हम अपनी quotex की स्क्रीन पर, जहां पर मैं आपको समझाऊंगा और ट्रेड लेके दिखाऊंगा। पहले तो थोड़ा बहुत समझ लेते हैं, अब देख लो चार्ट में दिखाते हैं, ठीक है। अब दिखाते हैं हम तुम्हें अपनी स्ट्रेटजी का जलवा। मान लो देखो ये रहा तुम्हारा डाउन ट्रेंड था, ये डाउन ट्रेंड स्टार्ट हुआ। डाउन ट्रेंड के बाद स्टार्ट होने के बाद ये देख लो, ये रहा आपका एक लेवल, छोटा सा लेवल भाई तुम्हारा, देख लो ये रहा आपका ये लेवल। चल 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 नीचे आ जा, देख लो बिल्कुल ध्यान से समझना अच्छे से, बिल्कुल एकदम नीचे जा रहा था मार्केट, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, ये जोन में साइडवेज हो गया। बैंड कितने बड़े बड़े थे भाई, पहले देखो बैंड बड़े बड़े बैंड थे, ये देखो कितने बड़े बड़े बैंड है, कितने बड़े बड़े बैंड है। यहाँ पर भाई देखो सुकुड़ने लग गए, ये कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, उसके बाद अगली कैंडल ग्रीन बन गई, नीचे भी नहीं आई। यहीं से आपको लॉन्ग ट्रेड उठा लेनी है 10 मिनट की, इस जगह से उठाते हैं, देख लो आपकी विन होती है। मार्केट अभी भी ऊपर गया है 10 मिनट के लिए, ठीक है। हमें तो देखो 10 मिनट के लिए ऊपर गया, ठीक है, हो गया आईटीएम। और चार्ट में चलते हैं, और चार्ट में दिखाता हूँ। देखो ये देखो मार्केट ट्रेंड में चढ़े जा रहा है, चढ़े जा रहा है भाई, बिल्कुल मस्त तरीके से। ये देख लो यहाँ पर भी ऐसे ही है, बात नहीं कर रहे हैं, मैं नहीं चाहता कि आप लोग कंफ्यूज हो जाएं। जैसे कि यहाँ पर आप देख लो, पहले तो ट्रेंड ऊपर था, चढ़ता हुआ ट्रेंड है, चढ़ता हुआ ट्रेंड है। मैं आपको दिखा देता हूँ, जब भी ऐसा हो ना, देखो ये कैंडल ब्रेक करी, फिर नीचे आया नीचे आया, फिर ये कैंडल ब्रेक करी, फिर ये नीचे आया नीचे आया, फिर ये कैंडल ब्रेक करी। जब भी ऐसा हो रहा होता है ना, तो लॉन्ग टर्म में मतलब चार्ट ट्रेंड फॉलो कर रहा है, देख लो चार्ट ट्रेंड फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पर आप 10 मिनट की कॉल ले सकते हो, ठीक है।
ये रहा हमारा बेस्ट एग्जाम्पल है भाई, बेस्ट एग्जाम्पल, बिल्कुल ध्यान से समझना, मैं बता रहा हूँ क्यों। मैंने क्या बोला था, हाई वॉलेटिलिटी है, नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, गिर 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 रहा है चार्ट। उसके बाद ये देखो, ये एक जोन बन गया नीचे, बना लो जोन हॉरिजॉन्टल, इसकी जगह पे ये लेते हैं हम अपना रेक्टेंगल, एक जोन बन गया भाई। बिल्कुल बिल्कुल ध्यान से देख लो, मार्केट जब भी ऐसे नीचे डाउन ट्रेंड में आया, फिर एक जोन में फंस गया, फिर इस जोन का ब्रेकआउट हुआ, और मैंने क्या बोला था, ब्रेकआउट के बाद ये वाली जो लाइन है, अब ये वाली लाइन सपोर्ट की तरह एक्ट कर गई, यहाँ से मार्केट रिट्रेस हुआ, बिल्कुल हुआ रिट्रेस। देख लो जो पड़ा है वो मार्केट में है, बिल्कुल चल रहा है, बिल्कुल रिट्रेस हुआ। उसके बाद ये कैंडल बनी ग्रीन कैंडल, और यहीं से मैं उठाता 10 मिनट के लिए कॉल और 10 मिनट के लिए ट्रेड उठाता तो क्या होता, देख लो हशर, ट्रेड का हशर क्या होता भाई, रॉकेट, रॉकेट हो गई, रॉकेट बन गई भाई। कुछ ट्रेड ऐसे ही मैं लेके दिखाता हूँ। अब मान लो ये जो जोन है मैंने बना रखा है, अब ये जोन है खट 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 मैंने बना रखा है, ठीक है, ये जोन मैंने बना रखा है, और इस जोन में हमें ब्रेकआउट के लिए ट्रेड मिल सकती है, but we have to be patient. मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अगर मेरे को ट्रेड नहीं मिलती और इसी चार्ट में मिलती है, क्वालिटी की ट्रेड बनती है, तो मैं बिल्कुल दिखाऊंगा। जब तक मैं और चार्ट देख लेता हूँ जिसमें कि आपको और ज़्यादा क्लियर हो सके। देखो बिना बात के कुछ भी मैं ऐसे बोल नहीं रहा हूँ, आपकी आंखों के सामने चीज़ें चल रही हैं। पहले भी मतलब मार्केट ऐसी चीज़ें फॉलो कर चुका होगा, दिखाता हूँ मैं, देख लो डाउन ट्रेंड था, यहाँ से नीचे गिरना शुरू हुआ, देखो कितना नीचे गिर रहा है, नीचे गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, फिर गिरा, फिर गिरा। अब यहाँ पर आके देख लो, ये जो जोन बना यहाँ पर ये ब्रेकआउट होने लग गया, लेकिन ब्रेकआउट होने के बाद देखो यहाँ पर रिट्रेसमेंट हुआ, रिट्रेसमेंट हुआ, उसके बाद दोबारा ऊपर चला गया मार्केट। तो अगर आप सीख जाओ ना तो बेस्ट स्ट्रेटजी है ये, लॉन्ग ट्रेड लो। जब भी क्या हो 1 मिनट में ट्रेड लॉस हो रही हो ना, तो मेरे भाई क्या होता है, कभी कभी आप ट्रेड लेते होगे कि 1 मिनट में मैंने ट्रेड ली और लास्ट मोमेंट पे आके लॉस हो गई मेरी। रीजन भाई फ्लक्चुएशंस मार्केट में इतना है, 1 मिनट की ट्रेड लॉस हो रही है भाई, रीजन कुछ भी नहीं है, 1 मिनट की ट्रेड लॉस हो जाती है। इसलिए लॉन्ग ट्रेड भी बाइनरी ऑप्शंस में लिया करो, सीखो मेरे भाई, तुम्हारा पैसा है, प्रॉफिट में रहोगे, अपना पैसा सेव करोगे। तो फाइनली हमें एक ट्रेड मिल चुकी है मैं काफी देर से चार्ट्स एनालाइज कर रहा था और सारे चार्ट्स देख रहा था, तो USD DZD में एक एंट्री बन रही थी जहां पर मैंने अच्छे से एनालाइज कर रखा है गाइस। वहां पर मैं आपको लेके चलता हूं USD DZD के अंदर। देखो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पहले ही बना रखा है। अब मार्केट यहाँ पर क्या है, कंसोलिडेट हो चुका है ऊपर, पहले ऊपर गया फिर कंसोलिडेट हो गया, बैंड्स कॉन्ट्रैक्ट हुए, इसका मतलब अब यहाँ से क्या है, इंडिकेशन ब्रेकआउट। तो देखो यहाँ पर पहले ये ब्रेकआउट करने के लिए ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर नीचे से बोलिंजर से सपोर्ट लेके फिर दोबारा ऊपर गया। तो अगर अब ये रेक्टेंगल को जो कि मैंने ले रखा है, ये कैंडल एक और कैंडल ऊपर बन के ब्रेक करती है इस रेक्टेंगल को, ये जोन को, तो मैं नेक्स्ट 3 मिनट के लिए कॉल के लिए ट्रेड लूंगा। आप 10 मिनट के लिए ले सकते हो ट्रेड, जब बैंड्स को ब्रेक करेगी कैंडल तब। यहां पर देखो बैंड्स कॉन्ट्रैक्ट हो गए थे, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देखो बैंड्स यहाँ पर क्या है, मार्केट अभी कंसोलिडेट हो गया। इससे पीछे आप देखोगे ना जाकर तो मतलब मार्केट गिर रहा था, गिर रहा था, गिर रहा था, बैंड्स बड़े बड़े थे, एक्सपेंड हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या है, अभी बैंड कॉन्ट्रैक्ट हो चुकी है और मैं वेट कर रहा हूँ इस कैंडल के ब्रेकआउट करने का, इस रेक्टेंगल बॉक्स को जो मैंने बना रखा है। बिल्कुल ध्यान से देखो, अगर ये कैंडल इसको ब्रेक करती है तो मैं कॉल के लिए ट्रेड लूंगा। काफी देर वेट करा है मैंने, तब जाके मेरे को ये ट्रेड मिली है। तो ये तो ब्रेक कर रही है और मेरे से रहा नहीं जा रहा, मैं लगा रहा हूँ 3 मिनट की कॉल यहाँ पर। ऑल राइट, मैंने ट्रेड ले ली है, 3 मिनट की मैंने ट्रेड ले ली कॉल के लिए। आप देखो हमेशा यहाँ पर पहले ना ऑलरेडी मार्केट नीचे आ चुका था, ऊपर जाके नीचे आ चुका था। अब देखो यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से देखो, यहाँ पर देखो बैंड एकदम मतलब कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं, ठीक है, बैंड एकदम कॉन्ट्रैक्ट हो चुके हैं। फिर ऊपर से एक कैंडल मतलब जाके रिवर्सल लेके नीचे भी आई थी, फिर दोबारा नीचे से ऊपर गई है और ये जोन को ब्रेक कर दिया। तो फाइनली अब कंप्लीट ब्रेकआउट होगा, ऊपर जाएगी मार्केट लॉन्ग टर्म के लिए भी। तो इस वजह से मैंने यहाँ पर देखो कॉल के लिए ट्रेड लिया। और देखो इससे पहले वाली कैंडल देख लो, ये है एक tailless candle, it means it is showing कि मार्केट अभी कंटिन्यू करेगा और मार्केट का टारगेट अभी ऊपर वाला लेवल होगा। बिल्कुल अगर वहां से रिवर्सल होगा, लेकिन ये कंप्लीट ब्रेकआउट होगा, ऊपर वाला भी बैंड को भी ब्रेकआउट करेगी और ये लॉन्ग ट्रेड बनेगी मेरे अकॉर्डिंग। और ये ट्रेड देखना हमारी 100% ITM होगी, बिल्कुल बस वेट करते रहो। देखो मैंने कितनी देर वेट करा, उसके बाद देख लो पीछे देखो, मैं आपको दिखा दूं बैंड कितने एक्सपेंड है। देखो बैंड कितने बड़े बड़े हैं यहाँ पर, कितने बड़े बड़े, लेकिन यहाँ पर देखो बैंड एकदम सिकुड़ गए हैं, एकदम छोटे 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 हो गए हैं ऑब्वियसली। और यहाँ पर देखो नीचे से मार्केट नीचे गया और यहाँ से रिजेक्शन लिया, फिर ऊपर आया। अब देखो यहाँ पर कंप्लीट ब्रेकआउट हो रहा है, इसका ब्रेकआउट हो रहा है। इस वजह से मैंने पहले ही कॉल के लिए ट्रेड ले ली, क्योंकि मैं ऑलरेडी श्योर था कि यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ फटेगा और ये फट रहा है आपकी आंखों के सामने।
I hope आपको मजा आ रहा होगा वीडियो को देखने में, क्योंकि काफी ज्यादा चीजें मैंने समझाई है। अब देखो यहाँ पर ये भी एक टेललेस कैंडल बन गई। टेललेस कैंडल भाई सिंपल बात है, मार्केट कंटिन्यू करेगा। मैंने बता दिया बायर्स पावर में, बायर्स are in power, तो अभी मार्केट कंटिन्यू करेगा। This is the power of Bollinger Band. इतनी आसानी से ही आप पैसे अर्न कर सकते हो, जस्ट आपको पहले लर्न करना पड़ेगा, बिना लर्निंग के पैसा नहीं कमाया जा सकता। First learn then earn. अगर आपको यहाँ पर आगे बढ़ना है तो आपको यहाँ पर मेहनत करनी पड़ेगी, जैसे कि आप हर फील्ड में करते हो। आप देखो यहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट हो चुका है, जैसे कि हमें दिख रहा है, और ये ब्रेकआउट करा है और इतनी अच्छी प्यारी ट्रेड मैं लगा चुका हूँ। 19 सेकंड बचे हैं, 18 सेकंड, 17 सेकंड हमारी ट्रेड को आईटीएम होने में। मजा आ गया, मतलब इतनी देर वेट करा हूं मैं, इतनी देर, और आप लोगों के लिए चार्ट मैंने एनालाइज कर लिया था और फाइनली जाके अब ये एक ट्रेड बनी है जो कि मैंने ली है 3 2 1, और ये ट्रेड हमारी हो चुकी है आईटीएम। इसी के साथ ही हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, and if you have any kind of doubt related to trading, binary trading और any other, you can message me on Telegram. Link आपको मेरे वीडियो में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अगली वीडियो में।